Hello friends, welcome to this video. आज के इस वीडियो में हम पिछले वाले वीडियो का क्रम जारी रखेंगे। जैसा कि मैंने आपको कहा था कि कुछ प्रश्न जो है वो बच गए हैं, वो मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊंगा। तो आज हम पांचवें प्रश्न से स्टार्ट करने वाले हैं। पीछे वाले वीडियो में हमने चार प्रश्न डिस्कस किए थे। तो पांचवा प्रश्न है हमारे पास कि यदि एक समतलीय बल निकाय को जी आघूर्ण वाले बल युग्म में समानित किया जाए और प्रत्येक बल की क्रिया रेखा को क्रिया बिंदु के सापेक्ष समकोण पर घुमाने पर बल युग्म एच में समानित होता है, तो सिद्ध कीजिए कि प्रत्येक बल की क्रिया रेखा को अल्फा कोण पर घुमाने पर निकाय एक बल युग्म के तुल्य होगा जिसका आघूर्ण G cos alpha plus H sine alpha है। और साथ ही पूछा गया है कि यदि alpha equal to two tan inverse H upon G हो तो निकाय जी बल युग्म के तुल्य होगा। तो ऐसे प्रश्नों में हमें ध्यान रखना है कि इसमें कहीं पर भी पिंड की साम्यावस्था के बारे में जानकारी नहीं दी गई है, ठीक है, कहीं पर भी नहीं कहा गया है कि पिंड साम्यावस्था में है या फिर नहीं है। तो ऐसे प्रश्नों में हमें पिंड को हमेशा साम्यावस्था में मानना है। पहली बात तो ये हो गई। अब इस सवाल की पहली लाइन को पढ़िए। यदि एक समतलीय बल निकाय को जी आघूर्ण वाले बल युग्म में समानित किया जाए तो हमें एक बल निकाय को कंसीडर करना होगा। तो इसको सॉल्व करने के लिए मैं क्या करता हूँ कि उस समतलीय बल निकाय के केवल एक फोर्स को कंसीडर करता हूँ। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, माना कि वो फोर्स P है तथा उस फोर्स का x axis के साथ एंगल थीटा है और वो A बिंदु पर कार्य करता है जिसके कोऑर्डिनेट्स x कॉमा वाई है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे कि इसका बल युग्म ज्ञात करेंगे, फिर इसका समेशन करके संपूर्ण निकाय को रिप्रेजेंट करेंगे, ठीक है। तो बल युग्म निकालने के लिए हमें सबसे पहले क्या करना होगा कि ये जो P फोर्स है उसको घटकों में वियोजित करना होगा। जैसा कि मैंने आपको टॉपिक वन में प्रोसेस बताया था, उसी को यहाँ पर करना होगा। तो P का x घटक क्या होगा, P cos theta, क्योंकि थीटा से लगती भुजा हमेशा cos थीटा होती है और जो दूसरी वाला घटक होता है वो होता है साइन थीटा। तो फोर्स P का y घटक हो जाएगा यहाँ पर P साइन थीटा। अब हम क्या करेंगे कि मैंने आपको शुरुआत में बताया था कि जब हमें साम्यावस्था के बारे में प्रश्न में नहीं दिया गया हो तो पिंड को साम्यावस्था में मानना है, ठीक है, यानी कि ये पिंड साम्यावस्था में है। और जब पिंड साम्यावस्था में होता है तो दो कंडीशन अप्लाई होती है। सबसे पहली कंडीशन होती है कि सभी x घटकों का योग जीरो के बराबर होता है, यानी कि समेशन ऑफ एक्स वन या फिर कैपिटल एक्स मैंने आपको बताया था उसका मान जो है वो जीरो के बराबर होता है। साथ ही सभी y घटकों का योग भी जीरो के बराबर होता है, यानी कि summation of small y one या फिर कैपिटल वाई इक्वल टू क्या होगा, जीरो, ठीक है। तो हम पहले इस एक बल पर चर्चा करेंगे, फिर, फिर उसका समेशन लेके पूरे निकाय को रिप्रेजेंट करेंगे, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले मूल बिंदु के सापेक्ष इस बल का बल युग्म निकालेंगे, ठीक है। तो बल युग्म कैसे निकालते हैं मैंने आपको सिखाया था, फोर्स इंटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस, ठीक है। तो G इक्वल टू होगा यहाँ पर, सबसे पहले मैं x घटक का बल युग्म निकालता हूँ। तो इसकी मूल बिंदु, यहाँ पे मूल बिंदु O है, ठीक है। इसकी मूल बिंदु O से हमें परपेंडिकुलर डिस्टेंस चाहिए। तो मैं क्या करूँगा कि इस लाइन को पीछे की ओर बढ़ाऊँगा। पीछे की ओर बढ़ाने पर हमें मूल बिंदु से इस फोर्स की परपेंडिकुलर डिस्टेंस मिलेगी जो कि y के बराबर होगी, क्योंकि ये दोनों लाइंस पैरेलल हैं, तो इसकी लेंथ भी हो जाएगी y, ठीक है। तो इसका आघूर्ण क्या होगा, फोर्स इंटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस, यानी कि P cos theta into small y। अब देखते हैं कि ये पॉजिटिव होगा या फिर नेगेटिव होगा। तो मैंने आपको बताया था कि इसको हमें मानना है लकड़ी और फोर्स को हमें मानना है रस्सी। तो ये किस दिशा में घूमेगा, घड़ी की दिशा में, और घड़ी की दिशा में हमेशा बल युग्म आघूर्ण का मान नेगेटिव होता है। अब लेते हैं y घटक को। Y घटक की परपेंडिकुलर डिस्टेंस हो जाएगी x, क्योंकि इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स है x कोमा वाई। तो इसका बल युग्म आघूर्ण पॉजिटिव होगा क्योंकि ये लकड़ी को घड़ी की विपरीत दिशा में घुमा रहा है, तो प्लस होगा, ठीक है। तो फोर्स का मान है हमारे पास P साइन थीटा और परपेंडिकुलर डिस्टेंस है हमारे पास x। ये बलयुग्म आघूर्ण केवल एक फोर्स को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। तो अब हमें क्या करना है, संपूर्ण निकाय के लिए उसको ज्ञात करना है। इसको मैंने स्मॉल जी माना है। तो संपूर्ण निकाय के लिए हम क्या करेंगे, इसका समेशन लेंगे तो कैपिटल जी यानी कि संपूर्ण निकाय के लिए बल आघूर्ण का योग हमें प्राप्त होगा समेशन ऑफ, पॉजिटिव वाली टर्म को मैं आगे लिख रहा हूँ यहाँ पे, P sine theta into x minus P cos theta into y. और साथ ही जो x घटक होंगे, x घटक हमारे पास क्या है, p cos theta, तो x1 का मान हमारे पास है p cos theta, ये एक फोर्स मैंने कंसिडर किया है, और स्मॉल वाई वन का मान में मान है मेरे पास p साइन थीटा। संपूर्ण निकाय के लिए हम क्या करेंगे, इनका समेशन लेंगे, ठीक है। अब जब हम इनका समेशन लेंगे तो वो संपूर्ण निकाय को रिप्रेजेंट करेगा, यानी कि समेशन ऑफ एक्स वन, और समेशन ऑफ एक्स वन को हमने माना था capital X equal to capital X equal to हो जाएगा समेशन, इधर भी लगेगा summation of P cos theta, और summation of small y one equal to क्या होगा, यहाँ से कैपिटल वाई Equal to summation of P sine theta. अब चूंकि निकाय साम्यावस्था में है तो इन दोनों का मान जीरो के बराबर होगा। तो हमारे पास कुल मिलाकर तीन इक्वेशन प्राप्त हुई है, ठीक है। इक्वेशन वन जो कि संपूर्ण निकाय के बल युग्म आघूर्ण के योग को रिप्रेजेंट करती है। इक्वेशन टू जो कि सभी बलों के एक्स घटकों के योग को रिप्रेजेंट करती है जो कि जीरो के बराबर है, और इक्वेशन थ्री सभी बलों के वाई घटकों को रिप्रेजेंट करती है। ये हमने किस लाइन की मदद से निकाला? पहली लाइन की मदद से। पहली लाइन से हमें ये तीन इक्वेशन प्राप्त हो गई। नेक्स्ट लाइन को पढ़ते हैं अब। नेक्स्ट लाइन है हमारी कि जब प्रत्येक बल की क्रिया रेखा को क्रिया बिंदु के सापेक्ष समकोण पर घुमाने पर बल युग्म एच में समानित होता है। तो इसको ध्यान से समझिएगा कि हमने यहाँ पर एक्स एक्सिस के साथ एंगल थीटा लिया है। अब ये कह रहा है कि इन सभी बलों को 90 डिग्री एंगल से घुमाना है, तो इसको घुमाएंगे तो ये यहाँ पर आएगा, इस ये वाला फोर्स यहाँ पर आएगा, यानी कि थीटा में हम पाई बाई टू ऐड कर रहे हैं। तो इक्वेशन वन, टू और थ्री में जहाँ पर भी हमें थीटा दिख रहा है वहाँ पर हमें पाई बाई टू ऐड करना है। और यहाँ पर एक प्रमेय भी लगेगा, वो प्रमेय मैं आपको बताऊंगा। और साथ ही हमें ध्यान रखना है कि जब यहाँ पर पाई बाई टू ऐड होगा तो प्रश्न में कह रहा है, कह रहा है कि जो बलयुग्म आघूर्ण का योग है वो जी की जगह पर एच के बराबर होता है, तो हमें यहाँ पर एच में इसको चेंज करना पड़ेगा। उससे पहले हम एक प्रमेय देखते हैं जो समीकरण दो और तीन पर लागू होगा। तो प्रमेय है कि सभी बलों को समान कोण से घुमाने पर पिंड की साम्यावस्था बनी रहती है, यानी कि जब हम थीटा में पाई बाई टू ऐड करेंगे तो उनका सम भी जीरो के बराबर होगा, क्योंकि पिंड तब भी साम्यावस्था में ही रहेगा, ठीक है। तो अब मैं क्या करने वाला हूँ, पाई बाई टू सब में ऐड करूँगा और यहाँ पे जी की जगह पर एच लिखूंगा। तो बिना समय गवाए मैं सीधी इक्वेशन आपको दिखाता हूँ। तो इक्वेशन नंबर वन में पाई बाई टू ऐड करने पर हमें ये इक्वेशन प्राप्त होगी। जैसा कि मैंने आपको कहा था कि जी को एच में चेंज करना है, और अब हम यहाँ पे क्या कर सकते हैं कि sine theta plus pi by two क्या होता है, कॉस थीटा, और cos theta plus pi by two होता है माइनस साइन थीटा, ठीक है। तो मैं अब इनको यहाँ पर लिखने वाला हूँ, summation of P cos theta into x, यहाँ पर माइनस साइन थीटा होगा तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, plus summation of P sine theta into y. अब मैं इनको वापस से इक्वेशन नंबर देता हूँ, इसको देते हैं इक्वेशन नंबर चार, ये हो जाएगी हमारी पाँच और ये होगी इक्वेशन नंबर सिक्स। ये कैसा है ये आप समझ पा रहे होंगे, ओनली पाई बाई टू इनमें ऐड किया है और एक्स डैश और वाई डैश मैंने यहाँ पर अलग करने के लिए इनको यहाँ पर लिख दिया है, ठीक है। तो दो लाइनों से हमने ये ये चीज़ें फाइंड आउट की, छः प्रकार की इक्वेशन हमें बनाई। अब देखते हैं कि प्रश्न में आगे क्या दे रखा है।
आगे है कि तो सिद्ध कीजिए कि प्रत्येक बल की क्रिया रेखा को अल्फा कोण पर घुमाने पर निकाय एक बल युग्म के तुल्य होगा जिसका आघूर्ण ये होगा। ठीक है, तो अब हमें क्या करना है, जैसे हमने यहाँ पर पाई बाई टू ऐड किया था उसी तरह से समीकरण एक, दो और तीन, तीन में हमें थीटा के साथ अल्फा को ऐड करना होगा। तो नया प्रश्न होने के कारण मैंने उन तीनों इक्वेशन को वापस से लिख दिया है। ठीक है, अब हमें क्या करना है, अल्फा एंगल पर सभी को घुमाना है। तो मैं यहाँ पर जी मान लीजिए आई में समानित हो जाता है, यानी कि बल युग्म आघूर्ण हमें तब प्राप्त होता है आई। तो आई हमें कब प्राप्त होगा, जब हम थीटा में अल्फा ऐड करेंगे। ठीक है, तो इस इक्वेशन में मैं थीटा में अल्फा ऐड करके इसको वापस से लिखता हूँ, तो हमें प्राप्त होगा I equal to summation of X P sine theta plus alpha minus Y P cos theta plus alpha. ठीक है, तो ये हमें इक्वेशन प्राप्त हो गई। अब मैं साइन थीटा प्लस अल्फा और कोस थीटा प्लस अल्फा को ओपन करने वाला हूँ। तो साइन ए प्लस बी का फॉर्मूला होता है, तो यहाँ पर हमें मिलेगा x और p को बाहर की ओर रखते हैं और इसको ओपन करते हैं, sine theta cos alpha plus cos theta sine alpha minus Y P को यहाँ पर बाहर रखते हैं और कोस थीटा प्लस अल्फा का फॉर्मूला होता है cos theta cos alpha minus sine theta sine alpha, यानी कि cos theta cos alpha minus sine theta sine alpha. अब हम यहाँ पर क्या देख रहे हैं कि जो पहली टर्म है और जो तीसरी टर्म है दोनों में कोस अल्फा आ रहा है। ठीक है, यहाँ पर भी कोस अल्फा है और यहाँ पर भी कोस अल्फा है जो कि कांस्टेंट है, तो कांस्टेंट को हम समेशन से बाहर निकाल सकते हैं। तो हम यहाँ पर कोस अल्फा को समेशन से बाहर निकालते हैं, तो पीछे हमारे पास क्या क्या बचेगा, यहाँ पर x P sine theta minus बचेगा हमारे पास वाई पी कोस थीटा। ठीक है, और यहाँ पर जो दूसरी और चौथी टर्म है इनमें से साइन अल्फा कांस्टेंट है, तो मैं साइन अल्फा को यहाँ पर बाहर करता हूँ, तो ये प्लस में होगा साइन अल्फा, पीछे हमारे पास बचेगा X P cos theta, X P cos theta minus Y, minus minus यहाँ पर प्लस हो जाएगा। ठीक है, अंदर वाला माइनस इसको प्लस कर देगा, तो प्लस Y P sine theta. तो आपको याद आ रहा होगा कि ये वाली इक्वेशन समेशन वाली और ये समेशन वाली इक्वेशन हमने अभी अभी ज्ञात की है। ये थी हमने हमारे पास g की value x p sine theta minus y p cos theta, x p sine theta minus y p cos theta, और ये वाली x p cos theta plus y p sine theta, x p cos theta plus y p sine theta, जिसका मान है एच। तो मैं यहाँ पर इन दोनों की जगह पर जी और एच को रख सकता हूँ। तो I equal to हमारे पास आ जाएगा g cos alpha plus h sine alpha. तो आप देख सकते हैं हमें प्रश्न में यही पूछा गया था कि अल्फा कोण पर घुमाने पर निकाय एक बल युग्म के तुल्य होगा जिसका आघूर्ण g cos alpha plus h sine alpha है। तो हमने ये बात प्रूव कर दी है। अब हमें आगे कह रहा है कि यदि alpha equal to two tan inverse h upon g हो तो निकाय बल युग्म जी के समान होगा। ठीक है, तो हम अब यहाँ पर अल्फा की वैल्यू हमें रखनी है two tan inverse h upon g. तो अल्फ़ा की वैल्यू रखने पर मामला कठिन हो सकता है, इसलिए हम क्या करते हैं कि यहाँ से साइन अल्फ़ा और कोस अल्फ़ा की ही वैल्यू यहाँ से फाइंड फाइंड आउट कर लेते हैं। ठीक है, तो यहाँ से इसको मैं ट्रांसफ़र करूँ तो यहाँ पर टेन अल्फ़ा अपॉन टू हो जाएगा, क्योंकि ये अल्फ़ा अपॉन टू होगा, टेन इधर की ओर आ जाएगा तो इन्वर्स इससे हट जाएगा। Tan alpha upon two equal to h upon g हमें मिल गया। तो अब आपको क्या करना होगा, दो फॉर्मूले यहाँ पर लगाने होंगे ताकि हम कोस अल्फ़ा और साइन अल्फ़ा की वैल्यू निकाल सकें। साइन अल्फ़ा का फॉर्मूला होता है या फिर कोई भी साइन थीटा का फॉर्मूला होता है two tan alpha by two upon one plus tan square alpha by two. ठीक है, one plus tan square alpha by two. तो इस फॉर्मूले की मदद से हम सीधा साइन अल्फ़ा का मान निकाल सकते हैं क्योंकि हमारे पास टेन अल्फ़ा बाई टू की वैल्यू है। तो यहाँ पर हो जाएगा two h upon g upon one plus h square upon g square. G square यहाँ पे एलसीएम आएगा और एक जी से जी यहाँ पर कैंसिल आउट हो जाएगा, तो हमारे पास बचेगा two h upon g square plus h square, और नीचे वाला जो जी है उसको मैं ऊपर की ओर ट्रांसफ़र कर दूंगा। ठीक है, तो हमारे पास क्या बना यहाँ पे, यहाँ पे इंटू का साइन आएगा क्योंकि वो बट्टा वाला जी मैंने ऊपर की ओर ट्रांसफ़र किया है। तो साइन अल्फ़ा की वैल्यू हमारे पास ये आ गई। इसी तरह से कॉस अल्फ़ा का टेन अल्फ़ा बाई टू के रूप में फॉर्मूला होता है, cos alpha equal to One minus tan square alpha by two upon one plus tan square alpha by two. यहाँ पर भी टेन अल्फ़ा बाई टू की वैल्यू रखते हैं और देखते हैं हमें क्या मिलता है। One minus h square upon g square upon one plus h square upon g square. G square LCM आएगा और ऊपर वाला जी स्क्वायर नीचे वाले जी स्क्वायर से कट जाएगा, तो हमारे पास बचेगा g square minus h square upon g square plus h square. ठीक है, तो इसको मैं दे देता हूँ यहाँ पर समीकरण नंबर सात, ये हो जाएगी समीकरण नंबर आठ और ये हो जाएगी हमारे पास समीकरण नंबर नौ। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे कि साइन अल्फ़ा और कोस अल्फ़ा की वैल्यू आठ और नौ से लेकर सात में पुट करेंगे तो हमारी ये वाली कंडीशन सेटिस्फाई हो जाएगी और हम देखेंगे कि जो बल युग्म आघूर्ण हमें आई प्राप्त हो रहा है वो जी के बराबर प्राप्त होता है या फिर नहीं। तो I equal to यहाँ पर जी का जी और कोस अल्फ़ा की वैल्यू हमारे पास है, कोस अल्फ़ा की value g square minus h square upon g square plus h square, g square minus h square upon g square plus h square. ठीक है, कोस अल्फ़ा की वैल्यू रख दी, फिर है हमारे पास प्लस एच और साइन अल्फ़ा की वैल्यू हमारे पास है two g h upon g square plus h square, two g h या two h g upon g square plus h square. तो इन दोनों पदों में आप देख रहे हैं कि हम g square plus h square को एलसीएम ले सकते हैं। एलसीएम लेने पर हमें ये टर्म प्राप्त होगी। कैसे प्राप्त हुई? G square plus h square नीचे की ओर एलसीएम आ गया और ऊपर वाले पदों में से मैंने जी को कॉमन ले लिया। यहाँ पर तो जी बाहर ही था तो पीछे बचा हमारे पास g square minus h square और यहाँ से जी कॉमन लेने पर पीछे बचा टू एच स्क्वायर। ठीक है, तो अब क्या होगा, टू एच स्क्वायर में से एक एच स्क्वायर जाएगा तो ये बन जाएगा g square plus h square, यानी कि g into g square plus h square upon g square plus h square. तो ये वाली टर्म यहाँ से कैंसिल आउट हो जाएगी और हमारे पास आई की वैल्यू मिल जाएगी I equal to जी। तो ये वाली वैल्यू हमें कब मिली, जब हमने alpha equal to two tan inverse h upon g लिया था। ठीक है, इसको नीचे करता हूँ थोड़ा सा। Alpha equal to two tan inverse h upon g लिया था। और अब प्रश्न पर वापस से आते हैं, हमें यही पूछा गया था कि यदि alpha equal to two tan inverse h upon g हो तो निकाय जी बल युग्म के तुल्य होगा। तो ये वाला जो बल युग्म है वो जी में कन्वर्ट हो चुका है। तो इस सवाल को हमने पूरा कर लिया है, काफ़ी बड़ा सवाल था। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट सवाल पर।
नेक्स्ट सवाल है हमारा कि बल एक दो तीन पाँच पी क्यू एक वर्ग ए बी सी डी में क्रमशः A B B C C D D A A C and B C के अनुदिश क्रिया करते हैं। पी तथा क्यू के मान ज्ञात कीजिए जिनके लिए निकाय एक बल युग्म में समानित होता है। तो मैं ये जो इन्फॉर्मेशन दी गई है इनके माध्यम से डायग्राम बनाकर आपको समझाता हूँ। तो हमने यहाँ पर एक वर्ग बना लिया है जिसका नाम है ए बी सी डी। अब आते हैं बलों पर, ठीक है। तो बल एक दो तीन पाँच पी क्यू भुजाओं क्रमशः ए बी यानी कि ए बी पर कार्य कर रहा है बल एक, तो यहाँ पर ए बी पर मैं कार्य कराता हूँ बल एक, ठीक है। फिर बी सी पर कार्य करेगा बल दो, बी सी पर बल कार्य करेगा दो, उसके बाद में सी डी पर तीन, सी डी पर तीन और फिर है डी ए पर पाँच, डी ए पर पाँच। इसकी दिशा भी हमें ध्यान रखनी है, जिस दिशा में बोल रहा है डी से ए की ओर, तो इस तीर का निशान उसी हिसाब से लगाना है। फिर बोल रहा है ए सी के अनुदिश पी, ठीक है, ए सी के अनुदिश पी, ठीक है। उसके बाद में बोल रहा है बी डी के अनुदिश बल क्यू कार्य कर रहा है, तो बी डी के अनुदिश लेता हूँ मैं, ठीक है। तो हमने सारे बलों को यहाँ पर रिप्रेजेंट कर दिया इस वर्ग में। यहाँ पर हमें ध्यान रखना है कि वर्ग का एंगल 90 डिग्री होता है, तो ये वाला एंगल क्या हो जाएगा 45 डिग्री और ये वाला भी हो जाएगा 45 डिग्री। अब सवाल में आप देख सकते हैं कहीं पर भी हमें पिंड की साम्यावस्था के बारे में नहीं दिया गया है, यानी कि पिंड जो है वो साम्यावस्था में है। और साम्यावस्था की दो शर्तें मैंने आपको बताई थी कि सभी एक्स घटकों का योग जीरो होगा और सभी वाई घटकों का योग जीरो होगा। तो यहाँ पर मैं सभी एक्स घटकों का योग यानी कि कैपिटल एक्स निकालने की कोशिश करता हूँ। तो एक number force plus X direction में कार्य कर रहा है तो यहाँ पर वन, और तीन नंबर फोर्स माइनस एक्स दिशा में कार्य कर रहा है तो यहाँ पर माइनस तीन। उसके बाद में P का x घटक क्या होगा, P cos 45 डिग्री यानी कि P upon root two plus P upon root two, और यहाँ पर Q का cos घटक यानी कि Q cos 45 डिग्री वो माइनस एक्स दिशा के अनुदिश कार्य करेगा, तो यहाँ पर हमें मिल जाएगा minus Q upon under root two और इसका मान होगा जीरो के बराबर। क्यों होगा जीरो के बराबर? क्योंकि पिंड जो है वो साम्य अवस्था में है। अब लेते हैं हम y घटक। Y घटक दो माइनस पाँच हो जाएगा क्योंकि दो प्लस वाई दिशा में और पाँच माइनस वाई दिशा में। इसी के साथ P का वाई घटक P साइन पैंतालीस डिग्री तो वही होगा plus P upon under root of two, और Q का साइन घटक हो जाएगा plus Q upon under root two. यहाँ पर दोनों प्लस है क्योंकि दोनों प्लस वाई डायरेक्शन में कार्य करेंगे वाई घटक, ठीक है, इसका मान भी जीरो के बराबर होगा। अब हम क्या करते हैं कि यहाँ से P और Q की वैल्यू फाइंड आउट करने की कोशिश करते हैं। तो इस वाली इक्वेशन में अगर मैं अंडर रूट दो का एलसीएम ले लूँ सब में, यहाँ पर माइनस दो बचेगा, ठीक है, तो यहाँ पर हमें मिलेगा minus two under root of two, क्योंकि मैंने यहाँ पर एलसीएम ले लिया है, और जो बट्टे में अंडर रूट टू होगा वो जीरो में चला जाएगा, तो plus P minus Q equal to zero. तो हमें यहाँ पर मिलेगा P minus Q equal to two under root of two, ठीक है। अब इस सेकेंड नंबर इक्वेशन को हल करते हैं। सेकेंड इक्वेशन में भी हम यहाँ पर अंडर रूट टू का एलसीएम लेते हैं, तो यहाँ पर माइनस तीन पहले से बन रखा है, तो माइनस तीन under root of two plus P plus Q equal to zero. तो यहाँ पर p plus q की वैल्यू हमें मिल जाएगी equal to three under root of two. तो हमारे पास दो इक्वेशन आ चुकी है, एक p माइनस क्यू और p प्लस क्यू। तो इन दोनों को हम सोल्व करने के लिए क्या करते हैं कि इन दोनों को जोड़ देते हैं, तो q से q कैंसिल आउट हो जाएगा, उससे p की वैल्यू हमारे पास निकल कर आ जाएगी। तो दोनों को ऐड करने पर one plus two, two P और q से q कट चुका है equal to three root of two plus two root of two कितना हो जाएगा five root of two. P की वैल्यू हमें मिल जाएगी five root of two upon two. इसको मैं काटूंगा तो हमें मिल जाएगा five upon root of two. और उसी प्रकार से Q की वैल्यू ज्ञात करने के लिए मैं एक से दो में से एक को माइनस करता हूँ, तो ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और टू क्यू की वैल्यू हमें मिलेगी। क्या कर रहा हूँ मैं, दो माइनस एक, तो हमारे पास आ जाएगी टू क्यू, क्योंकि पी, पी में से पी माइनस हो चुका है, टू क्यू इक्वल टू, इसमें से इसको घटा रहे तो only four root of two बचेगा। इसको आगे सोल्व करेंगे तो Q की वैल्यू हमें मिल जाएगी one upon root of two. कैसे, क्योंकि root of two upon two बनेगा, जिससे कट के one upon root of two हमारे पास बन जाएगा। तो इस प्रकार से सोल्व करते करते हमने P और Q की वैल्यू निकाल दी, जो कि हमें सवाल में पूछा गया था कि P तथा Q के मान ज्ञात कीजिए जिनके लिए निकाय एक बल युग्म में समानयित होता हो। ठीक है, तो यहाँ पर ये सवाल सोल्व हो चुका है। अब हम पाठ्य पुस्तक का एक अनसॉल्व क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन नंबर है फोर। अगर आपके पास बुक है Bhargaw-Bansal-Agrawal की, उसका मैं एक्सरसाइज नंबर फोर्थ ए का क्वेश्चन नंबर फोर अब करवाने वाला हूँ। तो प्रश्न पढ़ते हैं सबसे पहले।
तो प्रश्न है हमारे पास, तीन बल P, Q और R रेखाओं x plus y equal to one, y minus x equal to one और y equal to to द्वारा निर्मित त्रिभुज की भुजाओं के अनुदिश क्रियाशील है। उनके परिणामी बल की क्रिया रेखा का समीकरण हमें ज्ञात करना है। तो उसके लिए हमें पता है कि क्रिया रेखा का समीकरण होता है g equal to small x capital Y minus small y capital X, यानी कि हमें यहाँ पर सभी बलों के y घटकों का योग चाहिए, सभी बलों के x घटकों का योग चाहिए, साथ ही इन सभी बलों के बल युग्म आघूर्ण का योग चाहिए। ठीक है, तो सबसे पहले हम डायग्राम इसका बनाने की कोशिश करते हैं। सबसे पहली रेखा है हमारे पास x plus y equal to one. इसको कैसे ड्रॉ करेंगे वो मैं आपको बताऊंगा। इसको अंतःखंड रूप में आप चेंज करते हैं तो यहाँ पर इनके बट्टा में वन और वन आता है, यानी कि ये रेखा x अक्ष और y अक्ष के साथ एक एक इकाई का अंतःखंड क्रिएट करती है, यानी कि ये x अक्ष पर एक कोमा जीरो से गुजरेगी और y axis पर ये जीरो कोमा एक से गुजरेगी, जीरो कोमा एक से गुजरेगी। तो इन दो पॉइंट से होकर ये रेखा गुजरेगी। तो अब मैं इसको ड्रॉ करने वाला हूँ। तो पहली रेखा हमने ड्रॉ कर ली है। दूसरी रेखा है हमारे पास x minus y equal to one, sorry y minus x equal to one. तो इसको मैं लिख सकता हूँ y upon one plus x upon minus one equal to one, जो कि इस रेखा का अंतःखंड रूप है, यानी कि ये y axis पर एक इकाई का अंतःखंड काटती है, यानी कि जीरो कोमा एक से गुजरेगी, और x अक्ष पर माइनस एक इकाई का अंतःखंड काटती है, यानी कि माइनस के एक कोमा जीरो से ये रेखा गुजरेगी, माइनस के एक कोमा जीरो से। तो इन दो पॉइंट से जाती हुई हमें रेखा खींचनी है। तो हमने ये रेखा भी यहाँ पर ड्रॉ कर दी। तीसरी लाइन हमें दी गई है y equal to to, ठीक है, ये तो आप आसानी से खींच सकते हैं। ये रेखा गुजरेगी जीरो कोमा टू से, जीरो कोमा टू से, और x अक्ष के समांतर होगी, यानी कि लाइन इस तरह से होगी। ठीक है, तो हमने ये डायग्राम पूरी तरह से बना लिया है। अब हमें दे रखा है कि इन रेखाओं के अनुदिश क्रमशः P, Q और R बल क्रियाशील है, यानी कि इधर की ओर P बल क्रियाशील है, इधर की ओर Q बल, और y equal to to के अनुदिश R बल क्रियाशील है। हमें पूछा क्या गया है इसमें कि उनके परिणामी बल की क्रिया रेखा का समीकरण ज्ञात कीजिए, यानी कि हमें सभी y घटकों का योग, x घटकों का योग और सभी बलों के बल युग्म आघूर्ण का योग यहाँ पर चाहिए। तो सोल्व करना स्टार्ट करते हैं।
सबसे पहले निकालते हैं x घटकों का योग, यानी कि कैपिटल X। तो आर बल आप देख सकते हैं कि पूरी तरह से प्लस एक्स दिशा में लग रहा है, तो मैं यहाँ पर प्लस आर इसको लिख सकता हूँ। अब हमें थोड़ी सी दिक्कत का सामना करना पड़ेगा क्योंकि यहाँ पर जो P फोर्स है और जो Q फोर्स है इन दोनों के x दिशा में घटक करने हैं और हमें इसके लिए इसका एंगल फाइंड आउट करना होगा। तो एंगल को हम रेखाओं के समीकरण द्वारा ही सीधा ज्ञात कर सकते हैं। जैसे कि P रेखा का समीकरण है हमारे पास x plus y equal to one, तो इसको मैं ढाल रूप में प्रदर्शित करता हूँ, तो इसको मैं लिख सकता हूँ y equal to minus x plus one. और ढाल रूप में रेखा के समीकरण का प्रारूप क्या होता है हमें पता है y equal to m x plus c। तो यहाँ पर m की वैल्यू है हमारे पास minus one, m equal to हमारे पास है माइनस वन, यानी कि टेन थीटा इक्वल टू हमारे पास है माइनस वन, यानी कि थीटा इक्वल टू क्या हो जाएगा हमारे पास माइनस का फोर्टी फाइव डिग्री। माइनस का मतलब है कि ऋणात्मक एक्स अक्ष के साथ ये वाली लाइन 45 डिग्री का एंगल क्रिएट करती है, यानी कि ये वाला एंगल हमारे पास आ गया 45 डिग्री। समझ पा रहे होंगे आप। उसी तरह से इस लाइन का एंगल ज्ञात करेंगे तो भी हमें प्राप्त होगा 45 डिग्री। तो मैं सीधा यहाँ पर लिख रहा हूँ। अब हम इन दोनों के घटक आसानी से कर सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले Q के घटक करते हैं। चूँकि ये एंगल 45 डिग्री है तो संगत कोण के हिसाब से ये भी 45 डिग्री होगा, समझ जाइएगा आप। तो Q cos 45 डिग्री और cos 45 डिग्री का मान होता है वन अपॉन रूट टू, यानी कि Q upon under root of two हमें इसका x घटक मिला। उसी प्रकार से ऊपर वाला भी 45 डिग्री होगा क्योंकि ये पूरा 90 डिग्री है, तो ऊपर वाला इसका घटक भी हमें प्राप्त होगा Q upon under root of two, ठीक है। X और Y घटक दोनों हमें मिले यहाँ पर Q upon under root of two. उसी प्रकार से P के घटक भी हमें मिलेंगे P upon under root of two और Y घटक भी होगा यहाँ पर P upon under root of two, क्योंकि एंगल दोनों लाइनें समान क्रिएट कर रही है। तो अब मैं x घटकों का योग वापस से लिख रहा हूँ। तो Q का जो x घटक है वो प्लस x दिशा में, तो यहाँ पर हो जाएगा plus Q upon under root of two, और P का x घटक माइनस x दिशा में तो हो जाएगा माइनस का P upon under root of two. तो x घटकों का योग हमें यहाँ पर मिल गया है। उसके बाद में हम निकालेंगे y घटकों का योग। Y घटकों का योग होगा y दिशा में q upon under root of two plus P upon under root of two, क्योंकि दोनों फोर्स एक ही दिशा में एक्ट कर रहे हैं।
अब हम निकालते हैं जी की वैल्यू, यानी कि बल युग्म आघूर्ण का योग, ठीक है। तो जो y इक्वल टू टू के अनुदिश आर फोर्स क्रिया कर रहा है तो उसकी परपेंडिकुलर डिस्टेंस मूल बिंदु से कितनी होगी, दो, क्योंकि जीरो कॉमा दो पर ये लाइन जा रही है। तो सबसे पहले इसी की वैल्यू निकालते हैं और ये लकड़ी को किस दिशा में घुमाएगा, घड़ी की दिशा में, और घड़ी की दिशा में बल युग्म आघूर्ण का मान नेगेटिव होता है, यानी कि माइनस आर और परपेंडिकुलर डिस्टेंस का मान है दो, ठीक है। अब निकालते हैं क्यू की परपेंडिकुलर डिस्टेंस। तो मूल बिंदु से फोर्स P पर परपेंडिकुलर डालते हैं, ठीक है, P पर मैंने परपेंडिकुलर डाला और ये वाला एंगल हमें पता है 45 डिग्री, ठीक है, कितना है 45 डिग्री। तो ये वाली डिस्टेंस हमारे पास है एक, तो ये वाली डिस्टेंस कितनी होगी, थीटा से लगती पूजा कोस थीटा, तो इसका मान हमें प्राप्त होगा एक कोस 45 डिग्री। समझ पा रहे होंगे आप, ये वाली डिस्टेंस है एक, तो ये वाली भुजा हो जाएगी एक कोस 45 डिग्री, और यहाँ पर अगर परपेंडिकुलर डालेंगे तो ये वाला एंगल होगा 45 डिग्री, ये वाली डिस्टेंस है एक, तो ये भी हो जाएगी हमारे पास एक कोस 45 डिग्री। परंतु हमें चाहिए लंब की लंबाई, ठीक है, परपेंडिकुलर डिस्टेंस, तो लंब की लंबाई के लिए ये क्या हो जाएगी, एक साइन 45 डिग्री, और दोनों में समान होगी क्योंकि ये लेंथ जो है वो दोनों समान क्रिएट कर रही है, ठीक है। तो यहाँ पर बलयुग्म आघूर्ण Q के लिए सबसे पहले मैं निकालने वाला हूँ। तो फोर्स एक्ट कर रहा है Q और ये लकड़ी को किस दिशा में घुमाएगा, घड़ी की दिशा में, तो नेगेटिव होगा माइनस क्यू, और परपेंडिकुलर डिस्टेंस हमारे पास कितनी है, एक साइन 45 डिग्री, यानी कि one upon root of two, यानी कि Q upon root of two. अब बात करते हैं P फोर्स की, तो P फोर्स की परपेंडिकुलर डिस्टेंस भी one upon root of two है और ये लकड़ी को घड़ी की विपरीत दिशा में घुमाएगा, तो यहाँ पर हो जाएगा plus P upon root of two. अगर आप इसको और भी आसान तरीके से ज्ञात करना चाहते हैं तो इन घटकों के आप बल युग्म आघूर्ण ज्ञात करके इनको जोड़ सकते हैं। मैं डायरेक्ट बलों के निकाल रहा हूं, तो आप घटकों से भी इसको कर सकते हैं। तो हमें G मिल गया, कैपिटल Y मिल गया और कैपिटल X मिल गया। अब इन सब वैल्यूज़ को मैं इस फॉर्मूले में पुट करने वाला हूँ। तो यहाँ पर मैंने G की वैल्यू यहाँ पर रख दी है, यहाँ पर इसका एलसीएम ले लिया, उसके बराबर में मैंने सबसे पहले ये वाली वैल्यूज़ रखी है, small y into capital X है और capital Y into small x है, ठीक है। तो कैपिटल Y की वैल्यू हमारे पास है Q upon under root of two plus P upon under root of two. इसमें एलसीएम लेके मैंने इनको साथ में लिखा है P plus Q upon under root of two और कैपिटल वाई के साथ स्मॉल एक्स है तो मैं यहाँ पर स्मॉल एक्स से इसको मल्टीप्लाई करता हूँ, ठीक है। और माइनस क्यों लिखा है मैंने, क्योंकि ये माइनस है, और स्मॉल वाई पीछे की ओर लिखता हूँ मैं यहाँ पे स्मॉल वाई, और कैपिटल एक्स की वैल्यू हमने ज्ञात की है R plus Q upon under root of two minus P upon under root of two. इसका एलसीएम लेंगे तो हमें ये वाली इक्वेशन मिलेगी। अब इसको जब हम पूरी तरह से सोल्व करेंगे तो कौन सी इक्वेशन मिलेगी, मैं डायरेक्ट यहाँ पर लिखता हूँ। हमें ये समीकरण प्राप्त होती है। ये किसकी समीकरण है, परिणामी बल की समीकरण। तो हमने ज्ञात क्या किया कि सभी बलों के एक्स घटक ज्ञात किए, वाई घटक ज्ञात किए और मूल बिंदु के सापेक्ष सभी के बल युग्म आघूर्ण का योग ज्ञात करके इस फॉर्मूले में रखा तो हमें समीकरण प्राप्त हो गया। तो आपके ये दो टॉपिक पूरी तरह से क्लियर हो चुके होंगे। मैंने सात सवाल इसके करा दिए हैं और टॉपिक की थ्योरी भी मैंने आपको डिटेल में समझाई है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।